हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सैयद परवेज़, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ बिल्कुल नए तरीके से पैंट ट्राउज़र की कटिंग। ये पैंट ट्राउज़र आप केवल तीन नाप में कटिंग कर सकते हैं और बिल्कुल आसानी से। इस पैंट ट्राउज़र में ना तो कोई बैक होगा ना कोई सामना होगा, सब चीज़ एक बराबर होगी और बिल्कुल पहनने में भी ये कंफर्टेबल महसूस होगा। इसे पहन के आप नीचे भी आराम से बैठ सकते हैं और इसकी फिटिंग भी एकदम बेहतरीन आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये हमने बिछाया हुआ है कपड़ा। कपड़ा हमने यहाँ पर लिया है, ये लगभग दो मीटर में थोड़ा सा ही कम है, यहाँ पर है दो मीटर, ठीक है। यहाँ पर इस जगह दो मीटर में थोड़ा सा कम है, चार सेंटीमीटर। अब इसको हमने डबल फोल्ड करके बिछाया है। डबल फोल्ड करके बिछाने के बाद में इधर है कन्नी। अगर आपकी कन्नी ऐंठती है, ये वाली ऐंठ रहेगी, तो आप इसको कटिंग करके निकाल दें, ठीक है। और इसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कपड़ा इसमें इतनी आसानी से और बिल्कुल यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा कपड़ा बचेगा आपका दो मीटर कपड़े में भी। तो आप क्या करें, अगर देखो इसकी कन्नी बिल्कुल भी नहीं ऐंठ रही है तो हमें इसको नहीं कटिंग करना है और इसको इस तरीके से पलटना है। ये देखिए इस तरीके से पलटेंगे और हमने कन्नी की चारों साइड एक तरफ ले ली हैं और इसमें हम पॉकेट भी लगाएंगे, ठीक है। और इस तरीके से हमने यहाँ पर इसको फोल्ड कर लिया, ये देखिए। अब हमें लगाना है इसके निशान, ऊपर जो भी इसका आड़ा टेढ़ा है उसको हम निशान लगा के सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर जो भी कपड़ा ये आगे पीछे है ना, तो उसको हम क्या करेंगे, जो सबसे छोटा वाला पल्ला है देखो ये यहाँ पर आता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर इस तरीके से निशान लगाएंगे, ये वाला एक लगाएंगे ऊपर से, फिर हम यहाँ पर दो इंच लगाएंगे जहाँ पर हम लास्टिक डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ से बिल्कुल सीधी देख लें स्केल और यहाँ पर निशान लगा दें। ये लास्टिक के लिए हमने सवा दो इंच करीब ले रखा है। अब दोस्तों इसकी जो लंबाई है, मैं सबसे पहले बताऊं इसका नाप। इसकी लंबाई है साढ़े तैंतीस इंच, इसकी थाई है वो है चौबीस इंच और इसकी जो हिप है वो है यहाँ पर छत्तीस इंच, बॉटम बारह इंच, ठीक है। एक बार नाप फिर से सुन लें। इसकी लंबाई साढ़े तैंतीस इंच है, थाई यानी रान वो है चौबीस इंच, हिप है छत्तीस इंच, बॉटम है बारह इंच। अब यहाँ पर हमने निशान लगा दिया नेफे का। उसके बाद यहाँ से हम इंची टेप रखेंगे और सीधा सीधा साढ़े तैंतीस इंच पे निशान लगा लेंगे, ठीक है। वाकई हमने ढाई इंच ले लिया बॉटम में। अगर आप बॉटम में ज़्यादा चौड़ा लौटना चाहते हैं तो आप इसमें पट्टी भी लगा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमने इस तरीके से लगा देना है एक निशान, ये वाला और एक ये वाला, ठीक है। दूसरा लगाएंगे बॉटम में फोल्ड होने के लिए। ये कितना है मैं आपको नाप के बता देता हूँ। यहाँ पर जो कपड़ा है वो ढाई इंच है, आप तीन इंच भी ले सकते हैं, साढ़े तीन इंच भी ले सकते हैं, इसका आपको कोई वो नहीं, जितना चौड़ा चाहें उतना चौड़ा लौट लें। यहाँ पर बॉटम लेंगे बारह इंच, बारह का हाफ करेंगे छः इंच, ठीक है। और डेढ़ इंच लेंगे हम, सवा इंच ले ले रहे हैं एक्स्ट्रा मार्जिन, आप डेढ़ इंच से सवा इंच तक ले सकते हैं। उसके बाद इसकी जो हिप है वो है छत्तीस इंच, छत्तीस का फोर भाग होता है।
9 इंच। अब इसमें हम 3 इंच और बढ़ा लेंगे, कितना हो गया 12 इंच। अब हम 12 इंच पे एक निशान लगा लेंगे इस तरीके से। ये निशान लगा लिया। एक बार मैं आपको फिर से समझा दूं, जो आप लटक रखेंगे ना इसका क्रॉच एरिया, वो रखेंगे हिप का 4 भाग करके एक चौथाई, जैसे मैंने रखा है 9 इंच पे 36 इंच का। उसके बाद 3 इंच हम नीचे और लेंगे, टोटल जो हो गया वो हो गया यहाँ पर 12 इंच। अब इसकी जो हिप है वो 36 है, 36 के हिसाब से हम इसकी हिप भी नापेंगे, ठीक है। तो 36 का 4 भाग एक चौथाई यहाँ पर हो जा रहा है 9 इंच। 9 के बाद यहाँ पर हम लेंगे 1.5 इंच की लूजिंग छोड़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ही हम इस तरीके से थाई नापेंगे 12 इंच। ये देखिए, आप ऐसे भी नाप सकते हैं, सीधे 12 इंच नापें और 1.5 इंच का एक निशान और लगा दें, तो आपको हिप नापने की ज़रूरत नहीं है, मगर मैंने आपको समझा दिया। उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से लगाएंगे एक निशान। निशान लगाने के बाद में यहाँ पर दे देंगे गोलाई। इसमें कोई ना बैग है ना कोई सामना है, आपको सीधा सीधा एक सा कटिंग कर देना है।
अब यहाँ पर हम इस तरीके से लगाएंगे निशान, तो स्केल लग दी। अब यहाँ पर हम निशान लगा लेंगे।
और ये देखिए, यहाँ पर हमने लगा दिया है निशान। अब हमारा Pant Trouser Cutting होने के लिए बिल्कुल रेडी है। यहाँ से कटिंग करेंगे। ये यहाँ पर देखो हमने कटिंग कर दिया। कटिंग करने के बाद में यहाँ पर लगाएंगे हम एक कट, ठीक है। कट लगाने के बाद अब हमारे यहाँ पर जो ये चीज़ ज्वाइंट है इनको भी अलग अलग कर लेंगे इस तरीके से। ये हमने यहाँ पर इसको कटिंग कर लिया। कटिंग करने के बाद यहाँ से आप इसकी मोरी ज्वाइंट करेंगे। इसमें यहाँ पर इसका 1.25 इंच मार्जिन भी रह गया। अब हमें लगाना है पॉकेट। पॉकेट लगाने के लिए हमें यहाँ पर इस निशान से 2.75 इंच पे एक निशान लगाना होगा। उसके बाद लगाएंगे हम 5.5 इंच पे एक निशान। आप चाहें तो 6 इंच का भी मुंह खोल सकते हैं। और यहाँ पर लगा देंगे कट एक पल्ले में। अगर आप दोनों साइड में पॉकेट लगाना चाहते हैं तो आप दो पल्लों में कट लगाएं, ठीक है। मैं फ़िलहाल एक में पॉकेट लगाऊंगा तो मैंने यहाँ पर एक में कट कर दिया। यहाँ लगाएंगे उल्टे के निशान। तो अच्छा खासा यहाँ पर हमारा कपड़ा बच चुका है, ठीक है। अब इसमें से हम पॉकेट निकाल लेंगे। देखो इस तरीके से आपको डबल फोल्ड करना है, ये देखिए। और डबल फोल्ड करने के बाद आप 12 इंच की लेंथ लेंगे पॉकेट की, 12-13 की ले लें, ठीक है। तो यहाँ पर 13 इंच पर निशान लगा दिया। उसके बाद में यहाँ से इस तरीके से कटिंग कर लें। इसकी चौड़ाई वो लेंगे 7 इंच। ये हमारी पॉकेट कटिंग हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा पूरा Pant Trouser Cutting हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा Pant Trouser Cutting हो गया है, ठीक है। इसमें कोई रुमाली वगैरह भी नहीं लगेगी। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स करके बताएं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें। और इसी तरह की आप वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.